वेरी गुड मॉनिंग डियर विश ऑफ दे चैनल लाज देख स्वागत आज थर्ड डे है अमारी कॉंसलिंग का डिये की अड्मिशन्स का और जैसे कि आप जानते हैं कि आज सबसे पहले सुभे दस बजे चेनरल केटेगरी की होनी है इसके बाद रिजर्व केटेगरी और उसके बाद लास्ट में ओवर और अबब सीट्स की होनी है और आज कॉंसलिंग का तीसा दिन है और आज कॉंसलिंग खतम हो जाएगी शाम तक बच्चों तक मेसिज पोंच जाएंगे फीस पे का और वो अपने यस्पेक्टिव को जब आज आपकी फीस कहीं दिक्क्त हो सकती है तो थो इलांट्मेंट जब होगी आपकी वेरिविकेशन हो जाएगे सब कुस सहीं पाया जाएगा तो तब आपने fees pay करते हैं अभी भी काफी बच्चों के questions हैं, courses के बारे में, जैसा कि कल रात को भी मैंने बताया कि जो courses, subject change की बात है, वो college level पे होगा, अभी इस level पे सिरफ admission process के बारे में बताया जा रहा है इसके बाद हम बात करेंगे हमारी fees refund की फीस refund की बाने बात बताई है जिनकी दो colleges में allotment होगी है, जैसे पहले एक counseling में भी होगी, अब second में होगी तो वहाँ पर withdraw करने का option भी आ रहा है withdraw करनी है, और fees refund का भी वहाँ पर option है, तो वहाँ जाके fees refund कर देनी है, और अब जो इसमें आप admission ले रहे हैं, और कई बच्चे wait करें, need क्या wait करें, कोई J-Mains की wait करें, कोई दिल्ली उन्विस्टी की wait करें उन सभी के लिए notifications हाएगी, अभी तो क्योंकि लगबग 25 तारिक तक admissions चलेंगी तो 25 तारिक के बाद ही कुछ ना कुछ clarity आएगी तो अब हम wait करेंगे उन तमाम बच्चों के लिए जिनकी admissions अभी भी नहीं हुई है, अभी wait कर रहे हैं तो उनके लिए ये है कि अभी वो wait करें, Monday को vacancy list आ जाएगी और vacancy list आने के पच्चाथ हमें मालूम पढ़ जाएगा कि कितनी सीटे कहां बच्ची है और उसी अधार पर हम admission का आगी का focus करवाई में तो सीट प्रेडिक्शन और उसके लिए आगी भी बनते रहे, देखते रहे चैनल को और ये थी सुबह सुबह की update हमारे DHT admissions के लिए तो आपने counseling के दोरान कुछ नहीं करना आप आप सीखी गए हैं, बहुत अच्छी रहे, मैंने आपको बता दिया, पिछले साल तो काफी बच्चों को दिखता थी थी, बार-बार पूस्ते थे, सब आम एक है college में जाना पड़ेगा, college में participation करने पड़ेगी, google meet के तुरू, कुछ नहीं होना, आपने तो सिरफ अपने घर पे बैठना है आपकी document verification होगी online, check करें जाएगी committee, आपकी check करेंगी और जैसी document सारे जो आपने लगाए हैं वो सही पाये जाएगे, तो आपका admission confirm हो जाएगा, अगर किसी में कोई कमी आती है, तो आपको call करेंगे, message करेंगे आपने तुरंत उसका समाधान कर देना है तो ये थी बिल्कुल छोटी सी video आप लोगों के लिए तो thank you, thank you for watching my channel that is educate.com धन्यवाद सभीको नमस्कार, आपका दिन बहुत शुगर है और आप गर पे रहें, सुरक्षित रहें, अपना ध्यान अबे, तन्यवाद